हेलो दोस्तों, वेलकम टू our channel. आज हम बात करेंगे कि शूज़ का स्टॉक आप कैसे अपनी शॉप में जमाएँ, क्योंकि काफ़ी इशू लोगों का आता है, काफ़ी कंप्लेंट आती है कि जैसे आपने शूज़ डिस्प्ले में तो लगा दिया, अब इसके बाद जो ये स्टॉक होता है, ये चारों तरफ आप जो स्टॉक जमाते हैं, तो इसका आप इसको ढूंढें कैसे कि कौन सा शूज़ कौन से बॉक्स में रखा है, इसको प्रॉपरली कैसे जमाना है। क्योंकि देखो, आप कुछ कुछ शूज़ को तो आप सर्च कर लोगे, मान लीजिए माई एयर का शूज़ है या कैंपस का है, इस तरह से आप कुछ शूज़ तो डब्बे के नाम से सर्च हो जाता है, लेकिन इतनी वैरायटी होने के बाद में आपको ये पॉसिबल नहीं है कि आप प्रॉपरली इस तरह से जो आपने स्टॉक रखा हुआ है इसको आप कैसे सर्च करें। तो इसके लिए एक सबसे कॉमनली यूज़ आइडिया होता है, शायद आप लोगों को पता होगा, शायद कुछ लोग नहीं जानते होंगे। तो आज हम मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि वो क्या एक बेसिक सी चीज़ है जिसके थ्रू आप ये चीज़ करके आप इजीली फाइंड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कस्टमर ने ये शूज़ पसंद किया, ठीक है, तो ये शूज़ का अगर उसको दस नंबर चाहिए, आठ नंबर चाहिए, तो आप उसको फटाफट ला के दे पाएँ। तो उसके लिए क्या करना पड़ता है, जैसे ये शूज़ है, आपको सिंपली एक कोडिंग अपनी शॉप में करनी पड़ेगी। कोडिंग का मतलब है नंबरिंग। नंबरिंग भी ऐसा नहीं कि एक ही नंबर से पूरा चलेगा, इसमें आपको ए बी सी डी अलग अलग रोज़ आपको सेट करनी पड़ेगी। जैसे आपको कस्टमर ने मांगा ये वाला शूज़, तो ठीक है, आपने मान लीजिए इस पर कोडिंग करी हुई है, देखिए क्या कोडिंग है इस पर, डी फिफ्टीन, आप देख पा रहे हैं डी फिफ्टीन मैंने इस पर कोडिंग करके रखी है। इसी तरह से सभी पे नीचे कोडिंग करनी रहती है। जैसे आपका नया स्टॉक शॉप में आया है, आप उस पर कोडिंग डाल दीजिए। कोडिंग डालने के बाद इस पे तो आपने लिख दिया डी फिफ्टीन, डी फिफ्टीन आपको लिखना है बॉक्स पे भी। अब जैसे मैं आपको लेके चलता हूँ डी फिफ्टीन कहाँ है, डी फिफ्टीन मेरा ये यहाँ है, तो आप ये देख सकते हैं डी फिफ्टीन का स्टॉक यहाँ पे रखा है। अब ये कैसे मुझे मिला फटाफट, इसके लिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए, जैसे आपकी शॉप में आ, तीनों दीवालों में जगह है स्टॉक के लिए, तो आप एक लाइन बना दीजिए ए सी, ए की, ए फॉर एप्पल, एक लाइन आपने बना दी मान लीजिए बी की, एक लाइन आपने सी की बना दी, जैसे ऊपर वाली लाइन पूरी सी की हो गई, एक लाइन आपकी पूरी डी की हो गई, ए बी सी डी, ऐसे आप बढ़ा भी सकते हैं, ठीक है। जैसे मेरी नीचे लाइन है, ये बी की जमी हुई है, ये ए ऊपर से कंटिन्यू हो रहा है, ये बी नीचे से कंटिन्यू हो रहा है, ठीक है। और ऊपर यहाँ पे सी लाइन जमी हुई है और उसके बाद डी लाइन जमी हुई है। तो जैसे मैंने सभी बॉक्स पे नंबरिंग कर दी, मेरे पास स्टॉक आया, मैंने उस पर नंबरिंग कर दी। जैसे ये डी फिफ्टीन मांगा तो मैं फट से चले जाऊंगा डी वाली लाइन में, फिफ्टीन को सर्च करूंगा और बॉक्स साइज़ देख के निकाल लूँगा। इस तरह से सिंपली कोडिंग होती है जो आपको इजीली फास्ट सर्विस देने में कस्टमर को काम करेगी।
जैसे अब मैं ये वाला शूज़ देखता हूँ, ये वाले शूज़ पे मेरी कोडिंग है A thirty two. A thirty two का मेरे को दस नंबर चाहिए, आठ नंबर चाहिए, तो अभी मेरा ए थर्टी टू यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। ए वाली लाइन पूरी आई और थर्टी टू, ए पूरा वन टू थ्री फोर ऐसे करके नंबरिंग आपको करना है। ए वन में कोई भी शूज़ है उसके सारे डब्बे आ गए, ए टू में अदर शूज़ उसके सारे डब्बे आ गए। इस तरह से कोडिंग काम करेगी, ठीक है। तो इस तरह से कोडिंग काम करेगी। अब दूसरी चीज़, आपके पास जैसे किसी शूज़ में केवल एक साइज़ बचा है, लास्ट साइज़ बचा है, तो आपको उस शूज़ के बॉक्स को ऐसे ऊपर रख के रखना की ज़रूरत नहीं है। उसको आप क्या करो, उसके दोनों शूज़ निकाल लो, एक शूज़ कहीं, एक आपका सिंगल साइज़ शूज़ का एक अलग सेक्शन बना लो आप। उसमें जैसे आप ये मेरे पास ये जितने शूज़ है ये सब सिंगल रखे हुए हैं, सिंगल साइज़ है, इसमें कोई साइज़ अवेलेबल नहीं है। इसके नीचे कोडिंग की भी कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसका मुझे पता है कि केवल मेरे पास ये जो रखा है यही साइज़ है, इसमें कस्टमर मांगेगा तो मेरे पास साइज़ नहीं है, तो मैंने इसको एक अलग पोर्शन में डिस्प्ले कर दिया। तो इससे क्या होता है कि मान लीजिए आप नहीं हैं, आपका कोई ब्रदर है या आपका कोई लड़का है जो यहाँ काम करता है, उसको आइडिया नहीं है, तो उस केस में वो भी परेशान नहीं होगा। आपको सिंपली बताना है इतने में कोडिंग लगी है, ये सिंगल साइज़ है, बात ख़त्म। तो इस तरह से आप सिंपली अपनी शॉप को मैनेज स्टॉक कर सकते हैं। मैं काफ़ी थक गया हूँ बोलते बोलते, अब चलिए ठीक है। तो अब ये आइडिया अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिए। I know कि ये आपको पहले से पता होगा, लेकिन बहुत से लोगों को ये आइडिया नहीं था, जिसके कारण वो लोग ढूंढ नहीं पाते हैं और इशू आता है कस्टमर जब आता है शॉप में, ठीक है। जैसे आपके स्लीपर के बॉक्स हो गए, स्लीपर का बॉक्स का सेक्शन अलग हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपना मैनेजमेंट कर सकते हैं। Thank you friends.